हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Abdul और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं IRCON International Ltd की तरफ से अपडेट। ये पीएसयू है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज में आता है और यहाँ पे अपडेट आई है। अगर आप एलिजिबल हो तो अप्लाई जरूर से करना। डायरेक्ट सिलेक्शन है, किसी भी तरीके की एग्जाम नहीं है, ना ही यहाँ पे किसी भी तरीके की रजिस्ट्रेशन फीस है। सो वीडियो को एंड तक देखना, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे, किस तरीके से अप्लाई करना है एंड कंप्लीट प्रोसेस क्या है। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले eligibility criteria को डिस्कस करते हैं। तो अगर आपने डिग्री या डिप्लोमा सिविल, इलेक्ट्रिकल या एसएनटी इन ब्रांचेस से कंप्लीट किया हुआ है, डिग्री हो या डिप्लोमा हो, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सो, अगर आप दूसरी ब्रांचेस से बिलोंग करते हो तो आप वीडियो को छोड़ सकते हो, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल चीज अनअकैडमी लेकर आया है। यहाँ पे अनअकैडमी कंडक्ट कर रहा है MEGA combat 29 अगस्त को सुबह 11 बजे। नाउ ये कॉम्बैट की खासियत ये है कि यहाँ पे इन्होंने प्राइजेस बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव रखे हैं इस बार। अगर हम बात करते हैं तो फर्स्ट से थर्ड रैंक वालों को यहाँ पे गेट का पूरा प्लस सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा एंड बाकी जो होंगे 200 रैंक तक यहाँ पे स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड की जाएगी एंड टॉप 200 को यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट अट्रैक्टिव प्राइजेस भी इन्होंने रखे हुए हैं जिसमें आईपैड वगैरह आ जाता है। एंड सबसे अच्छी बात मैं आपको बताऊं तो अगर आप इसको अटेम्प्ट करते हो तो आपको यहाँ पे लाइव रैंकिंग तो मिल ही जाएगी, लेकिन साथ ही साथ आपके जो कमजोर एरियाज होंगे उसके लिए आपको वीडियो सॉल्यूशंस भी मिल जाएंगे टॉप एजुकेटर्स की तरफ से। यहाँ पे अगर इसकी फॉर्मेट की बात करें तो 60 मिनट्स में आपको 20 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और इन्होंने 5 ब्रांचेस का ऑप्शन दिया हुआ है। आप अगर मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर साइंस इन ब्रांचेस से बिलोंग करते हो तो आप रजिस्टर कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है और अगर आपको कोड पूछा जाता है तो आप मेरा ये कोड यूज कर सकते हो जो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा होगा। रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री है और ये स्कॉलरशिप पाने का बहुत ही अच्छा मौका है, साथ ही साथ अट्रैक्टिव प्राइसेस तो है ही। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जल्दी से जाके रजिस्टर कर लीजिए। नाउ कंटिन्यू करते हैं अपडेट की तरफ। वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ सीट सिविल में 12 है Graduates के लिए, इलेक्ट्रिकल में 4 है, एसएनटी में 3 है और डिप्लोमा में सिविल में 8 है, इलेक्ट्रिकल में 3 है और एसएनटी में 2 वैकेंसीज है। और ये है पूरा वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आपने 1 अगस्त 2021 तक ये डिग्री या डिप्लोमा कंप्लीट कर लिया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। हाँ, ये अप्रेंटिसशिप है लेकिन इसके अंदर जो स्टाइपेंड प्रोवाइड कर रहे हैं वो काफी अच्छा है कंपेयर टू अदर अप्रेंटिसशिप, क्योंकि यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिस को 10,000 पर मंथ मिल जाएगा एंड टेक्नीशियन को, डिप्लोमा वालों को 8,500 पर मंथ मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छा है बाकी के अंदर 7000 8000 के करीब होता है। नाउ यहाँ पे लोकेशन क्या रहेगा? लोकेशन दिल्ली रहेगा, तो अगर आप दिल्ली के आसपास से या दिल्ली से बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। नाउ यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस एंड बाकी चीजों के बारे में बात कर लेते हैं। तो ट्रेनिंग का ड्यूरेशन वन ईयर रहेगा, अप्रेंटिसशिप है तो एक साल ही रहता है। बाद में आपको शायद दूसरी जॉब फाइंड करनी हो या फिर यही आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे उसी कंपनी में ज्वाइन करवा सकते हैं। लेकिन इन्होंने कहीं पे रिटर्न स्टेटमेंट नहीं दिया हुआ है, ये एक्चुअली अंदर चलता है। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा होता है तो ये मोस्टली ऐसे चांसेस रहते हैं। बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की। किसी भी तरीके का इंटरव्यू नहीं है। क्लियरली इन्होंने कहा है कि there will be no interviews. And अगर आप एलिजिबल हो, आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशन में मतलब कि डिग्री डिप्लोमा में मार्क्स अच्छे हैं, तो इसके हिसाब से मेरिट बनाई जाएगी। एंड अगर आप टॉप में आते हो तो आपका सिलेक्शन डायरेक्टली उसी के बेसिस पे हो जाएगा, मतलब आपको कोई एग्जाम इंटरव्यू कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। नाउ अप्लाई किस तरीके से करना है देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको M H R D nets dot G O V dot in पे जाकर रजिस्टर करना है। एंड अगर आप यहाँ पे रजिस्टर कर चुके हो तो आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। अप्रूवल अभी बहुत ही फास्ट आ जाता है, तो ये वीडियो आप देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, उसके बाद आपको यहाँ पे जाना होगा ऑफिशियल वेबसाइट पे ircon dot O R G पे, एंड वहां पे जाके आपको रजिस्टर करना होगा। अब आपको नेट्स पोर्टल का जो रजिस्ट्रेशन प्रूफ है वो आपको अपलोड करना होगा, साथ ही साथ date of birth, caste certificate and qualification ये आपको अपलोड करना होगा वहां पे एज अ प्रूफ, ताकि ये बता सके कि आप यहाँ पे नेट्स पोर्टल पे ऑफिशियली रजिस्टर कर चुके हो। सो, ये चीजें हैं, आपको नेट्स पोर्टल पे एस्टैब्लिशमेंट में जाके सर्च नहीं करना है, इरकॉन की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके रजिस्टर करना है। इन्होंने सारी चीजें दी हुई है। ऑफिशियल वेबसाइट पे H R and career section में आप जाओगे तो आपको रजिस्ट्रेशन का यहाँ पे पूरा प्रोसेस मिल जाएगा। आपको यहाँ पे हार्ड कॉपीज भेजने की ज़रूरत नहीं है, तो ये आपको कोई टेंशन की बात नहीं है। आप जाके सिर्फ ऑनलाइन रजिस्टर कर दो और आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। अब डेट्स की बात करते हैं तो इसका डेट जो है ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है ये एप्लीकेशन। इसकी लास्ट डेट थर्टीन सितंबर 2021 है, मतलब आपके पास अभी भी काफ़ी टाइम है, रजिस्टर कर सकते हो। दिल्ली के आसपास से बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पे रजिस्टर करना चाहिए, ये मेरा पर्सनल सजेशन होगा, बाकी आपकी मर्जी है। क्योंकि यहाँ पे बाकी अप्रेंटिसशिप से स्टाइपेंड काफ़ी अच्छा मिल रहा है, इसीलिए मैं आपको रजिस्टर करने को बोल रहा हूँ। और अगर आप अभी जॉब नहीं कर रहे हो, अगर आप फाइंड कर रहे हो तो आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। एग्जिस्टिंग जॉब को छोड़ के आपको अप्रेंटिसशिप नहीं ज्वाइन करना चाहिए, इतना तो समझ में आता है मुझे भी। आप में से बहुत सारे कमेंट्स करते हो कि अप्रेंटिसशिप में कोई बेनिफिट नहीं होता है। चलो ठीक है, मान लिया बेनिफिट नहीं होता है, लेकिन अगर आप अभी घर पे खाली बैठे हो, जॉब नहीं कर रहे हो, तो यहाँ पे ज्वाइन करना चाहिए। ये आपको इतना तो समझ में आता है मेरे ख्याल से। सो, ये चीज़ें हैं, अगर आप एलिजिबल हो तो अप्लाई ज़रूर से करना। लिंक्स मैंने सारी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की हुई है और मैंने MEGA combat की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, तो वो भी ज़रूर से चेक कर लेना। सो, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एंड हेल्पफुल भी रही होगी। इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।